बहुत सारी ऐतिहासिक चीजें सामने निकल कर आई हैं जी ट्वेंटी में। क्या अहम बिजनेस डील्स हुई हैं, इन सब पर बात करने के लिए मेरे सहयोगी दीप इस वक्त मेरे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। दीप, बताइए, जी ट्वेंटी सम्मेलन का सफल समापन हुआ है, तो कौन-कौन सी वो अहम बिजनेस डील्स हुई हैं जिस पर अब सिर्फ भारत की नहीं दुनिया भर की नजर रहने वाली है?
बिल्कुल, इकोनॉमिकली बहुत ही सक्सेसफुल आप कह सकते हैं ये जी ट्वेंटी सम्मेलन रहा भारत के लिए और बहुत बड़ी बड़ी डील साइन हुई है। सबसे बड़ी डील ऑफकोर्स जिस पर अभी आप प्रधानमंत्री मोदी को भी सुन रहे थे, इंडिया मिडिल ईस्ट यूरोप का इकोनॉमिक कॉरिडोर बन रहा है और यूएस के समर्थन सम्मेलन के साथ ये आप इकोनॉमिक कॉरिडोर बनते हुए देख रहे हैं। तो बड़ा कॉरिडोर है, आठ देशों का इसमें कंट्रीब्यूशन रहेगा। रेल कनेक्टिविटी रहेगी थ्रू द मिडिल ईस्ट और फिर सी कनेक्टिविटी होगी यूरोप से मिडिल ईस्ट और फिर मिडिल ईस्ट से इंडिया के बीच। तो जो हमारे रेलवे स्टॉक्स हैं उन पर बड़ा फोकस आ सकता है। राइट्स है, साथ ही आर वी एन एल है, इरकॉन इंटरनेशनल है, बाकी जो वैगन्स बनाने वाली कंपनी है, रेल से जुड़ी हुई कितनी कंपनी है उन पर है। और फिर हमारे शिपिंग स्टॉक्स पर भी इसका बड़ा फोकस बनने वाला है। बोथ जो कंपनीज शिपिंग में इन्वॉल्व हैं और साथ ही जो शिप बिल्डिंग में इन्वॉल्व हैं। तो सबसे बड़ा जो बिजनेस डील है वो तो ये इकोनॉमिक कॉरिडोर की निकल कर आई है। बट इसके अलावा भी बहुत बड़ी डील्स आपने होती हुई देखी हैं। Biofuel alliance, global biofuel alliance launch कर दिया गया है। तो जो एथेनॉल बनाने वाली कंपनीज हैं, जो शुगर बनाने वाली कंपनीज हैं, इस सेक्टर से जुड़ी कंपनीज हैं, इनके लिए बड़ा फायदा होने वाला है। 20% एथेनॉल ब्लेंडिंग ग्लोबली अपनाने की अपील की जाएगी और ये बहुत ही बड़ी अपॉर्चुनिटी है। एथेनॉल मार्केट ग्लोबली करीब 100 बिलियन डॉलर्स की एस्टिमेटेड थी, तो आगे जाकर ये बड़ी अपॉर्चुनिटी इन कंपनीज के लिए बनेगी। इसरो की सक्सेस को देखते हुए हम देख रहे हैं कि स्पेस रिलेटेड स्टॉक्स पर भी बड़ा फोकस आने वाला है, क्योंकि इसरो और नासा अब कोलैबोरेट करने वाले हैं आने वाले समय में प्रोजेक्ट्स के लिए। एक तो एक कमर्शियल स्पेस कोलैबोरेशन को लेकर वर्किंग ग्रुप का गठन तैयार किया गया है। 2024 में इंटरनेशनल स्पेस स्टेशन के लिए इसरो और नासा दोनों कैपेसिटी बिल्डिंग और ट्रेनिंग पर काम करने वाले हैं। 2023 के अंत तक ह्यूमन स्पेस फ्लाइट को लेकर भी दोनों का स्पेस ऑर्गेनाइजेशन एक स्ट्रेटेजिक फ्रेमवर्क लाने वाले हैं। तो बड़ी अपॉर्चुनिटी भारतीय कंपनीज के लिए बन सकती है जो स्पेस के कारोबार में है। इसके अलावा टेलीकॉम और टेलीकॉम से जुड़ी कंपनीज के लिए भी बड़ी अपॉर्चुनिटी निकल कर आ रही है, क्योंकि एटिस नेक्स्ट जी अलायंस और भारत सिक्स जी अलायंस ने साथ में एमओयू किया है। सिक्स जी वायरलेस टेक्नोलॉजीज को लेकर अब कोलैबोरेशन होने वाला है भारत और यूएस के बीच, तो ये भी एक बड़ा अपॉर्चुनिटी होगी। और जो इकोनॉमिक कॉरिडोर की मैं बात कर रहा हूँ, वहां पर भी डेटा केबल्स को लेकर करने के लिए भी बात की जा रही है, तो वहां पर भी इन कंपनीज के लिए एक बड़ी अपॉर्चुनिटी बनती हुई दिख सकती है। रिन्यूएबल कंपनीज पर रखिएगा नजर, क्योंकि जी ट्वेंटी लीडर्स ने डिक्लेयर किया है कि 2030 तक सभी देश ग्लोबल स्तर पर रिन्यूएबल एनर्जी क्षमता को तीन गुना यहां से बढ़ाने की बात करें, यानी कि अगले सात साल में रिन्यूएबल क्षमता तीन गुना बढ़ेगी। तो इंडिया में भी अपॉर्चुनिटी रहेगी हमारी रिन्यूएबल कंपनीज के लिए और ग्लोबल प्रोजेक्ट्स भी आपको आते हुए दिख सकते हैं।
इसके अलावा इंडिया और यूके के बीच जो फ्री ट्रेड अग्रीमेंट की डील हो रही है उस पर भी दोनों इंडिया और यूके के बीच बातचीत हुई और इसको भी आगे बढ़ाने की चर्चा हुई। तो ये कुछ बड़ी डील्स हैं, और भी कुछ और डील्स निकल कर आई थी, बट बड़ा फोकस रहा है इकोनॉमिकली, एक बहुत बड़ी सक्सेस रही है ये जी ट्वेंटी बैठक।
इकोनॉमिकली बिजनेस वाइल एक बड़ी सक्सेस रही है, न सिर्फ भारत के लिए बल्कि ग्लोबल स्तर पर अब इसके बड़े मायने देखे जा।